ऑपरेशन थिएटर में आपका स्वागत है और आज हम Post Mortem करने वाले हैं big e के wwe चैंपियनशिप रेन का। तो yes so champions of the world मैं हूँ 3dxchetan और पहले ही बता देता हूँ कि माइक में हो सकता है कि आपको कुछ अलग हो, क्योंकि आज मैं माइक यूज़ नहीं कर रहा हूँ जो कि रेगुलर यूज़ करता था। आज मैं फ़ोन से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो अगर कुछ कुछ बेकार लगे वॉइस तो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताना। अभी जब तक मैं नेक्स्ट जुगाड़ ढूंढ नहीं लेता तब तक मैं लाइक शायद फ़ोन से ही रिकॉर्ड करने वाला हूँ, तो बताना कि इट्स बेरेबल और not. Okay, सीधा ओवर कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ते हैं। ओवर कॉन्फिडेंस इसीलिए क्योंकि मुझे नहीं पता कि आवाज़ सही से रिकॉर्ड हो भी रही है या नहीं, तो इसीलिए पूरी वीडियो खत्म होने के बाद ही मुझे पता चलेगा ओ एक्चुअली में सही रिकॉर्ड हुई है। तो हाँ, big e के wwe चैंपियनशिप रेन के बारे में बात करते हैं जो कि मोस्ट प्रोबेबली ओवर हो चुका है, कंसिडरिंग कि किस तरह से big e को ही पिन किया था। There was a reason कि हाँ भैया शायद अब big e को रीमैच मिले ही ना, और अगर मिले भी तो रिजल्ट हमको पता हो वो ये कि ब्रॉक लेसनर ही टाइटल रिटेन करे। एनीवेज, ये अच्छा है हमारे लिए क्योंकि हम लोगों को big e का टाइटल रेन ऐसे ही पसंद नहीं आ रहा था। It is not कि हाँ big E was bad superstar और एनीथिंग, बट कोई कोई ऐसा सुपरस्टार होता है जिनकी या तो जर्नी हमें अच्छी लगती है चैंपियनशिप तक, या फिर कोई एज अ चैंपियन बेकार होता है, या फिर कोई एज अ चैंपियन में उसके सर्कमस्टांसेस ही बेकार होते हैं। अभी हम big e का जब हम बात करते हैं तो भाई पहली बात तो big e ने जो कैश इन किया उसके पहले उन्हें ब्रीफ केस तक डिफेंड करना पड़ गया था, जब कॉर्बिन चुरा के ले गया था समर स्लैम में, याद है मैच हुआ था इनके बीच, तो वो तक तो उन्हें डिफेंड करना पड़ा था। Then Monday night raw में बॉबी लैशली के अगेंस्ट कैश इन करके पहली चैंपियनशिप जीती big e ने। प्रॉबेबली बहुत बड़ा मूवमेंट होगा big e के लिए of course. And then big E का इकलौता सक्सेसफुल टाइटल डिफेंस आया पेपर व्यू का, जो कि क्राउन ज्वेल से निकला सऊदी अरेबिया में जब ड्रू मैकिंटायर को हराया गया। Of course it was a big victory because आप उस सुपरस्टार को हरा रहे हो जिसको, जिसने ब्रॉक लेसनर को हरा रखा है, और फिर आप खुद ब्रॉक लेसनर से हारे हो। It, it was a very weird complicated situation, but again यहाँ तक वो दो बड़े सुपरस्टार्स को हरा चुके थे, एक तो ड्रू मैकिंटायर और एक बॉबी लैशली। बॉबी लैशली के साथ भी तो स्टील केज में भी मैच हुआ था ना, वो धुआंधार वाला। बट इसके अलावा हम बात करें तो एज सच इंप्रेसिव कुछ उनके टाइटल करियर में आया नहीं। अगर हम बात करें सर्वाइवर सीरीज की तो वहां पे रोमन रेंस के साथ चैंपियन वर्सेस चैंपियन मैच मिला जिसमें वो हार के आ गए थे। प्रॉबेबली अगर जीतते भी तो शायद कुछ फर्क नहीं पड़ता चैंपियनशिप रेन में। और उसके बाद जो अगला पेपर व्यू आया डे वन, उसमें तो वो चैंपियनशिप हार ही गए। तो 110 दिन के आसपास इनकी चैंपियनशिप इनके पास रही है। एंड I have realised कि हम लोग जब बोलते हैं कि हाँ भैया ये बंदा चैंपियनशिप डिजर्व करता है, तो भले ही हम सही भी बोल रहे हो लेकिन कभी-कभी टाइमिंग ऑफ हो जाती है। हो सकता था कि big e अगर कभी और चैंपियनशिप जीतते, मे बी समर स्लैम से बहुत पहले अगर जीत जाते तो शायद बहुत बढ़िया चैंपियनशिप रेन हो सकता था। बट ये जो बीच में सर्वाइवर सीरीज आ गई ना, I think पूरा big e का मोमेंटम ब्रेक हो गया एंड, uh, वो बोरिंग चैंपियन बनते चले गए और कोई भी राइवलरी उनकी लंबी नहीं रही। लाइक लैशली के साथ भी लंबा स्टेंट नहीं चला, ड्रू मैकिंटायर के साथ भी नहीं चला, एंड then Roman Reigns वाला तो नॉन टाइटल के लिए था, एंड then Brock Lesnar वाली बात आई तो वहां पे तो चैंपियनशिप हार ही गए। तो आप big e का जो करियर है wwe चैंपियनशिप रेन का, ऑब्वियसली जो इमेज सामने आई थी ब्रॉक लेसनर के जीतने के बाद किस तरह से big e, एप्रन के साथ बैठ के सैड थे। उसमें आप क्लियरली उनकी सैडनेस देख सकते थे किस तरह से वो भी डिसअपॉइंटेड होंगे अपने टाइटल रेंज से कि भाई क्या हो गया। ओ by the way fun fact आपने क्या वो वाली इमेज देखी जो कि डब्ल्यू ने अपनी इंस्टाग्राम पर डाली थी then delete कर दी। तो बेसिकली वो उन्होंने पहले से, क्योंकि पता तो होगा कि भाई बिगी जीतने वाला है बट जो पहले के ग्राफिक्स उन्होंने बना रखे थे वो ब्रॉक लेसनर के टाइम पे उन्होंने चेंज नहीं किए और वही डाल दिए, जिसमें लिखा था कि Big E has defeated Kevin Owens Rollins and Lashley to win the championship जिसके चलते उन्हें बाद में रियलाइज हुआ और बाद में डिलीट करना पड़ा। तो हमें ये लाइक उसकी सैडनेस का सबसे बड़ा रीजन ये भी कि जब आपको पता चले कि हाँ आप जीतने वाले थे, लेकिन जस्ट because Roman Reigns को कोविड हो गया, आपको हारना पड़ रहा है। और वो भी ब्रॉक लेसनर के अगेंस्ट बिगी नोस कि अगर वो चैंपियनशिप हारते then there is a big chance कि शायद उनको मौका दोबारा ना भी मिले, क्योंकि कोफी किंगस्टन के साथ ऐसा ही हुआ था। कोफी किंगस्टन ने भी तुरंत सैडनेस वाली इमोजी ट्वीट करी थी जैसे बिगी हारे थे। तो ये मैं लाइक बिगी के चैंपियनशिप रेन को अगर मैं बोरिंग बोलूँ तो लाइक हो सकता है कि हाँ ठीक है, अपना ओपिनियन दे रहे बट मेरे को पता है बोरिंग बोलने का भी मन नहीं कर रहा। मेरे को लग रहा है कि it was very unlucky to be honest Big E बहुत ही अनलकी टाइम पे डब्ल्यू चैंपियन बने, बहुत ही अलग अनलकी तरीके से वो चैंपियनशिप हारे हैं एंड मोस्ट प्रोबेबली शायद चैंपियनशिप के लिए उन्हें दोबारा से रीमैच ना भी मिले। सो yeah moral of the story is कि भाई अगर हम किसी को बोल रहे हैं कि हाँ he deserve this championship he deserve that at least हमें टाइमिंग अपनी सही रखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर हमारी सुनने लग गए डब्ल्यू वाले तो आपको दिख ही गया कि क्या होता है। अभी ऐसे वीडियो बनाते टाइम एनालाइज करने के बाद रियलाइज हो रहा है कि नहीं यार, जो मैंने बोला था ना कि वीडियो में कि शायद बिगी को नहीं मिलना चाहिए रीमैच तो मिलना चाहिए। देखो इतना तो बनता है, एक तो फेटल फाइव वे था, वैसे ही तुम्हारे चांसेस कम होते हैं, और रीमैच का क्लॉज कम ऑन यार, ले लेना चाहिए। It is not universal championship के हाँ उस पर कर्स लगा हुआ है कि चैंपियनशिप रीमैच नहीं मिलेगा। So yeah that is my verdict अभी कमेंट्स में आप लोग बताना what do you guys think about his title reign क्या आपको ये याद भी रहेगा या नहीं? कमेंट्स की तरफ़ बढ़ते हैं। जॉनसन डब्ल्यू फैन ने लिखा है कि tomorrow's Raw will cross two million viewership because PPV में जो भी बाद में शॉकिंग चीज़ होती है, उसके बाद फैंस अगली रॉ या एसडी के लिए काफ़ी हाइप्ड हो जाते हैं। ओके here the challenge अगर दो मिलियन व्यूअरशिप नहीं गई, दो मिलियन व्यूअरशिप के ऊपर नहीं गई मतलब पहले जो नंबर उसमें टू नहीं लिखा हुआ तो फिर आपको अपना नाम चेंज करके लिखना होगा Roman Reigns is better than John Cena challenge accept करना पड़ेगा बिड़ू, क्योंकि इधर चैलेंज दिए जाते हैं। और एक्सेप्ट ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। आइकोनोक्लास्ट संजीव ने लिखा है कि I want to hug Bayley so hard oh really well I asked her and she said no Sanjay Bhogaita ने लिखा कि Bayley versus Doudrop will be awesome it is as good as Otis versus Madcap Moss भाई ये अलग ही लेवल पे फैंटेसी चल रही है। यश मंडलोई ने लिखा है कि लेसी एवंस भी तो आने वाली है डेफिनेटली इस साल। ओ या ओ भाई लेसी एवंस के बारे में तो लोग भूल गए, वो प्रेग्नेंट हो गई थी तो इसीलिए चल गई। भाई वो like she is so lucky like पहले तो हमें लगा कि अबे यार क्या प्रेग्नेंट हो गई, अब उसका करियर खामखा बीच में रुक जाएगा। अभी रियलाइज़ हो रहा है नहीं, अब वो प्रेग्नेंट है तो इसके चलते उसको रिलीज़ भी नहीं कर सकते। तो हो सकता था कि क्या पता उसका रिलीज़ में नाम आता तो अब नहीं आएगा। <laughs> लाइक भाई क्या बची है वो बाल बाल। आयुष कुमार ने लिखा I want Goldberg last match it should be against John Cena हाँ ये बहुत बढ़िया है। लाइक जॉन सीना का अगर रिटर्न भी हो तो वो गोल्डबर्ग के साथ हो। एंड गोल्डबर्ग का लास्ट मैच लाइक या तो नया सुपरस्टार या फिर जॉन सीना क्योंकि जॉन सीना वर्सेस गोल्डबर्ग भाई ये तो सपनों में इमेजिन किया। किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि शायद एक दिन ये भी देखने को मिलेगा बट अगर देखने को मिल जाए तो अच्छी बात है। And I want to know कि इस बार क्या जॉन सीना जीत पाएँगे? एआर विजन ने लिखा कि एक टाइम था जब नाकामुरा वर्सेस जेन का मैच अलग ही ले ओ भाई I remember that time I think Nakamura का तो डेब्यू ही था सेमी जेन के साथ। जब विलियम रीगल ने इंट्रोड्यूस किया था कि he is coming from Japan ओ भाई, क्या ही हाइप थी। गूज बम्प्स आ गए थे भाई उस टाइम पे। बट हाँ यार it is just all about the hype anyways that's it for this video comments में लिखकर बताना अपना वर्डिक्ट ऑन बिगी का टाइटल रेन और अगर आपको वीडियो पसंद है तो अपनी लाइक करो शेयर करो चैनल को सब्सक्राइब करो और बता देना ऑडियो की क्वालिटी कैसी थी।
wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टम था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।